ये है सबसे पहला स्कूबा डाइविंग हेलमेट और इसका आविशकार आग से लड़ने के लिए किया गया था। इसका आविशकार 1820 के दशक में इंगलेंड में हुआ था। फिर कई सालों बाद इसी को देखकर दुनिया का पहला समुंदर की गहराईयों में जाने वाला एक सूट तयार किया गया था। इसकी टेस्टिंग के टाइम कोई भी पानी में जाने को तयार नहीं हुआ। तो ऐसे में इसे बनाने वाले खोजकरता ने खुद ही जाने का सोचा। इसे 300 फीट की गहराई तक भेजा गया जिसमें लगातार ऑक्सीजन बाहर से दी जा रही थी। और जो लोग उपर खड़े थे उन्हें लग रहा था कि अंदर गया इंसान बच नहीं पाया होगा। कुछ समय बाद उन्होंने इसे उपर खीच लिया जिसमें वह इंसान जिन्दा था इसी के साथ उन्होंने सबसे गहरी डाइव का रिकॉर्ड बनाया।